सब्सक्राइब कीचिए हमारे चानल को और प्रेस कीचिए इस बेल को ताकि आपको मिल सके हमारी वीडियो सबसे पहले हैं बता दें कि अभिनेत्री की मौत 24 फरवरी की रात दुबाई के एक होटेल में हुई थी जहां वे अपने भांजे की शादी में शामिल होने के लिए पहुँची थी अभिनेत्री की मौत का करान हार्ट अटैक बताया जा रहा है लेकिन मामले में जिस तरह की खबरे सामने आ रही है उससे ऐसा प्रतीत होता है कि मामले में कहीं न कहीं कुछ तो जरूर ऐसा हुआ जो सम्मानिय नहीं दिखता और यही कारण है कि अभिनेत्री का शव सुमवार रात दस बजे के करीब भारत नहीं पहुंचा है दरसल श्री देवी के शव को भारत नहीं लाय जाने के पीछे एक बड़ी वजह बताई जा रही है कि फिलहाल सरकारी वकील की खीरेंज नहीं मिल सकी है सूत्रों के मुताबिक जब तक खीरेंज नहीं मिल जाती तब तक शव को वहां से लाना संभव नहीं है तो वहीं इससे पहले शव का पोस्ट मॉर्टम की एक रिपोर्ट आई है, जिसके हवाले से और भी चौकाने वाले खुलासे किये जा रहे हैं. दरसल, UAE गलतन्यूज का दावा है कि मौत से पहले श्री देवी नशे में थी. रिपोर्ट के अनुसार उनके खून में अलकुहल के अन्श मिले हैं. बताया जाता है कि श्री देवी जब बात्रूम में गई थी, तब वेह नशे में थी, इसी दोरान लडखडा कर बात टब में गिर गी, जिसमें डूबने के कारण उनकी मौत हो गई. अभीने तरीके शव को भारत लाय जाने को लेकर भारती ये वानज्य दूतावास के अधिकारी के हवाले से बताया जा रहा है कि दुबाई के अधिकारियों की ओर से सभी रिपोर्ट नहीं मिलने के कारण ऐसा हो रहा है. इसके साथ ही आपको यह भी बतार दें कि श्री देवी की मौत के मामले में पती बोनी कपूर की भूमी का भी संदिक दु नहीं लगता है तो ही श्री देवी का पार्थिव शरीर परिवार को सौप जाएगा. अन्य था यह मामला और भी उलज सकता है. मीडिया रिपोर्ट के अनसार दावा किया जा रहा है कि श्री देवी के कमरे में अंतिन समय में भी बोनी कपूर मौजूद थे.